लोगसभाद दो हजार चुनाव जो है वो बहुत जल्द होने जा रहा है फिलहाल देखा जाए तो कोडरमा लोगसभाद छेत्र अंत्रगद ग्राम पंचायत सिंगों में हूँ यहां के लोग हमारे साथ यूबा है आई एंचे बात करते हुए आपका स्वागत है हमारे चैद मिला जोला के तो ठीकी रहा लेकिन हमारे सेत्र में पहले भी बोली थी की डिग्री कॉलेज के बारे में बॉली थी वहीं दीग्री कॉलेज का आजफासन आप लोगो को मिला था सांसत महोदिया के द्वारा और अब तक उसको अमली जामान नहीं पहनाया गैए। यह एक समस आप से जाना चाहेंगे कि आपका जो छेतर है आपका जो एरिया जहां के आप रहने वाले हैं तिसरी प्रखण इसमें मुख्य रूप से जो मुल्भूत समस्याएं आप लोगों के संग्यान में हैं वो कौन-पौन सी समस्या इनों सही बुला कि डिगरी को होना चाहिए बहुत जिरूरी है बहुत दूर दूर जाना पड़ता है हां के बच्चों को ऐसे छोटी मूटी विकास का कार हुआ है इसे हमनों को बगले का कपनी का रोड़ेव बुना है पानी ठंकी का जो ठागुमगी का बहुत बड़ है सही है या फिर कोई नया चहरा आना चाहिए था बिल्कुल सही है जब उनका कारकाल अच्छा रहा तो पहुती अच्छी बात है कि तिक अच्छा है आप थोड़ा सा पास आए क्या नाम है अपका विश्वकर्मा जी कोडर्मा लोकसवाद छेत्र की कोई एक परमुक समस्य किसरी प्रखंड कि एक कोई प्रमुक समस्या जो आपके संज्यान में है और आने वाले सब में कोई भी सांसत बन के आए जिनके बाध्यम से आप उस समस्या का समधान चाहते हैं क्या है समस्या के समस्या है यह हम लोगों का आए और इंकम का एक बहुत बड़ा श्रोत था वो बंध है काफी लंबे समय से और सांसत कोई भी बन के आए आप लोग चाहते हैं कि जो सांसत बन के आए वो धिबरा का जो पहले के तरह से रोजगार था आप अपना नाम बता है आप बताईए कि किस तरह का सांसत होना चाहिए क्या अनवपूर्णा देवी ने अपना पांच वर्ष का जो कारेकाल है वो ठीक से बुजा रहा है काम किया है लोगों का मिनि लगभक तो है लेकिन कुछ उसमें कमी रह गई है हम चाहते हैं कि जो वादा करे आने वाली सत्ता में जो भी वादा करे उसको पूरा करे यह मुत अ कि वादा कर लिया जाता है उसको पूरा नहीं किया जाता है चै videos में चोड़कि उसे इतना कर दिया जाता है nickel मतलब सा दूसरी वारी आ जाती ऊसके बाद काम फूरा नहीं होगाता है ऐससे इसे ज। फूर रही वहां फूल की ज en CRIS है कि यहां पे फूल बने किन इस ना तो कोई सुनवाई हो पा रहा है ना तो वर्तवाल में जो हमारे सरकार है वो भी कुछ नहीं कर पार है। सामने आ रही है जब परकाश वर्मा की थी। सबसे पहले आप ही बताईए कि कौन उम्मीदवार आपके नजर में सबसे बढ़ी है। सबसे बताई जिसके कारण ये आत्रोशित है। काफी सारे लोगों से बात हो रहे थी लोग सबाश चुनाव 2014 के ताद पोडर्मा लोग सबाश चेतर की जंता हमारे साथ जोड़ी थी और मिशित परतिक्रिया सामने आ रहे हैं। अभी चुनाव में कुछ समय है लेकिन विगुल रगभग बच चुका है बहुत जल्द कैनिडेट्स जो है वो अलग-अलग पार्टियों के तरह से उनके नाम सामने आ जाएंगे। पिल्हाल प्रतिक्रियाएं लेने थे युवाओं की प्रतिक्रियाएं लेने थे अनुभवी लोगों की तो सभी की मिशित प्रतिक्रियाएं आ रहे थी इस तरह की और भी लोगों से बात करके आपको लोगों की प्रतिक्रियाएं सुनवाएंगे और लोग सभा चुनाव द भी को फूर्ण बहुमत से हम लोग जीताई हैं लेकिन वहां खिरोद की समस्या के बारे में कूछ भी वहां नहीं हो रहा है वहां रोड और पूल के बिना बच्चों की पढ़ाई लिखार में बहुत परेसानी होती है और चिकित सब महलावों के परती में जो भी होता है तो ब बहुत जादे समस्या वहां आपका क्या नाम है बागवानिक कर्मांग बताएए क्या समस्या है आपके छेत्र में जाने सब समस्या सब चिक्के अभी चाल रहा कि इसा सरकार लेकिन ये उतल पुतल हो रही है आपका तिसरी परखंड करमशारी लोग जो हैंसे लापरवाही क करते हैं धिवरा के बारे में क्या कहना चाहिए गारा के लिए बारे में तो हमारा समस्या तो बहुत कमेरी आ रहा कि जो चाहते हैं कि विश्रेश करके बहुत परसानी है मैं रामकुमार राउट जिल्ला परिश्ट सदस के सरी दचनी भाग जिरो चार का सदस हूँ अभी बर्तमान में लोग सभा चुनाव हनों के सामने आ चुका है और वह त्यवहार बहुत जल्द दस तारीक हो चुका है बारह तेरह तक यहां अचार सनीता पी लगने वाला है अभी तक यहां भाजपास से पुराना कंडिडिट स्री मतियानपूर्णा देवी इको टिकट है फाइनल हो चुका है घठ बंधन से फुन रहे हैं जान नहीं रहे हैं कि आज आज दिवाने को मिला है अब उन से जो कंडिडेट का नाम आ रहा है दिनोज सिंग बगोदर के विधैक है दुसरे यहां पूल विधाय के लाज कुमार जादो के विनान सुन रहे हैं अग किसको फाइनल हुआ है या हमको जानकाली पूर्ण रूप से पता नहीं है। बाकी हमलों के बीच जो आप समस्या का बात करते हैं समस्या अनंद और जन्ता के पास जब तक रहे गाई धर्ती समस्या आते रहे और जाते रहे गा उसे कोई पूरा नहीं करते हैं। बाकि जो बुल बुत जो समस्या है उसको ले करके हम लोग आवाज उठा रहे हैं बहुत दिनों से जो अभी तक पूम नहीं हुआ सबसे बड़ा समस्या है कि डिगरी कॉलेज के लिए हम लोग यहाँ जमीन भी मचनियम में उपलब्द रखे हैं उसके लिए बहुत दोड़ किये हम लोग को विश्वास हुआ कि मान्य सिक्षा राज मंत्री जब अनपूर्णा देवी बनी तो यह समस्या का समाधान हो जाएगा इसलिए हम यहाँ से दिल्ली तक दोड़ लगाए केंद्रे मंत्री के पास गए वो कहें अप लिग करके दिये मैंने लिग करके भी दिया हम वहां से एक मुझे चिट्टी भी मिला आया है जो कि अभी तक रखा हुआ है उसमें जब तक राज सरकार का सयूग नहीं होगा जब तक यहाँ पर उसका दबाव नहीं होगा दियाफो के परती परसासन के परती तब तक देवरा यहाँ पिर चालू नहीं होने जाला है क्योंकि एक अगला महिना में यहाँ साथ आठ या नौ को गारी पकड़ करके फोरेश्ट से पकड़के बंद कर दिया गया है जिसके चलते यहाँ के लोग सहमें हुए राते हैं और खुल के डिवरा का काम नहीं कर पाते हैं जिसके चलते बंद हो गया यहाँ की लोग बाहर मिला है यह जो दो प्रमुख मांग आप लोगों के हैं मुद्दे हैं धिवरा और डिग्री कॉलेज का क्या आप जो अगला सांसद बन के आता है च्छेतर से उनसे आप क्या कहना चाहेंगे देखिए अभी तो हम लोगों को सांसद पर भरोसा नहीं है भरोसा है अगर यहाँ बाबुलाल मंडी अगर यहाँ के मुख मंत्री बन जाए कहीं तो उन्पर भरोसा है कि यहाँ अमनों को दिग्री कॉलेज भी हो जाएगा और किसरी को हम लोग उगरवात पर भावी छेतर में बिहार के सटे है और यहाँ एक जिल्ला का मांग करेंगे तब किसरी को जिल्ला करेंगे और किसरी गावार डेरी यैस और परकंड का जो एक अलग और जिल्ला जब जाएगए और यहां विकास भी होगा है